जिला परिषद के समाज कल्याण विभाग की ओर से पंचायत समितियों के माध्यम से दिव्यांग लाभार्थियों को वितरित किए जाने वाली बैटरी चलित ट्राईसाइकिल के वितरण और खरीदी में भारी घोटाला सामने आया है। पूर्व जिला परिषद सभापति व वर्तमान प्रदेश कांग्रेस कमेटी उपाध्यक्ष हर्षवर्धन निकोसे ने इस घोटाले का खुलासा करते हुए इसमें लिप्त अधिकारियों व पदाधिकारियों पर कार्रवाई करने की मांग सीईओ योगेश कुंभेजकर से की है। पूर्व जिला परिषद सभापति हर्षवर्धन निकोसे ने बताया कि पंचायत समिति पारशिवनी के अंतर्गत दिव्यांग लाभार्थियों को बैटरी पर चलने वाली ट्राईसाइकिल वितरण में भारी भ्रष्टाचार किया गया है। लाभार्थियों को अच्छी क्वालिटी की ट्राईसाइकिल में बिठाकर उनकी तस्वीरें ली गई और उसकी अनुदान की रकम चालीस हजार एक सौ तीस रुपये प्रति ट्राईसाइकिल के हिसाब से पंचायत समिति उपसभापति चेतन देशमुख के बैंक खाते में ट्रांसफर की गई। उन्होंने आरोप लगाया कि इसमें पारशिवनी बीडीओ, उपसभापति, ग्राम सेवक प्रक्रिया करने वाले पंचायत समिति के दिव्यांग विभाग के कर्मचारी की मिलीभगत है। निकोसे ने बताया कि उन्होंने सीईओ को जून महीने में लिखित शिकायत दी थी, लेकिन जिला परिषद समाज कल्याण अधिकारी बाबा साहेब देशमुख ने झूठी जांच रिपोर्ट तैयार कर वरिष्ठ अधिकारियों को भेजी। पंचायत समिति के घोटालेबाजों द्वारा लाभार्थियों का चयन करते समय उन्हें बताया गया था कि उन्हें अच्छी बैटरी ट्राईसाइकिल दी जाएगी, लेकिन उन्हें हमारा कहना मानना होगा। कुछ लाभार्थियों को भय दिखाकर बाध्य किया गया। एक अच्छी क्वालिटी की ट्राईसाइकिल पंचायत समिति में लाकर सभी लाभार्थियों को उस पर बिठाकर तस्वीरें खींच ली गई। ग्राम सेवक ने उनके फोटो पर दस्तखत किए। लाभार्थियों का अनुदान मंजूर कर उनके खाते में ट्रांसफर किया गया। फिर ग्राम सेवक की मदद से उपसभापति चेतन देशमुख के पास जमा हुआ। उन्होंने खुलासा किया कि लाभार्थी अनूप हरिराम लोखंडे का अनुदान चेतन देशमुख के खाते में ट्रांसफर किया गया। सबूतों के साथ शिकायत की गई, लेकिन अब तक कार्रवाई नहीं की गई।